Hello friends and my dear student, इस वीडियो में हम लोग Liquid Mixing के दो इक्विपमेंट टरबाइंस और पैडल्स के बारे में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महंताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम इन दोनों इक्विपमेंट के बारे में बात करें तो ये एक प्रकार का वेरिएशन होते हैं Propeller Mixer के। हाँ, सबसे पहले हम लोग जो है Turbine Mixer के Principle के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये दोनों इक्विपमेंट हमारे Propeller Mixer के Principle पे काम करते हैं, मीन्स ये एक शेयरिंग फोर्स के ऊपर काम करते हैं। अगर हम इस इक्विपमेंट के Construction की बात करें तो इसका जो Construction है उसमें एक जो है होती है सर्कुलर डिस्क होती है जिसके ऊपर की ब्लेड्स अटैच होती हैं। ये जो ब्लेड्स हैं ये एक सर्कुलर डिस्क के ऊपर अटैच होती हैं। ये इसका टॉप व्यू है और ये इसका साइड व्यू है। अगर हम टॉप से देखते हैं तो इस तरह का कुछ असेंबली हमें दिखाई पड़ती है और अगर हम इसको साइड से देखते हैं तो हमें कुछ इस तरह की असेंबली दिखाई पड़ती है। तो अगर हम इसके Construction की बात करें, a turbine mixer consist of a circular disc to which a number of blades are attached. ये जो हमारी Turbine Mixer है ये एक फॉर्म होती है सर्कुलर डिस्क की जिसके ऊपर आ, कुछ ब्लेड्स अटैच होती हैं। ये ब्लेड्स अप्रॉक्सीमेटली 6 से 8 के आसपास होती हैं। अगर हम टरबाइंस के डायमीटर की बात करें, the diameter of the वो Turbine वो turbine range from 30 to 50% of the diameter of the vessel. जो वेसल जिसके अंदर हमें मिक्स करना है उसके डायमीटर का 30 टू 50% हमारा Turbine का डायमीटर होता है। अब हम लोग बात कर लेते हैं हमारे Turbine की स्पीड के बारे में। तो जो भी हमारा Turbine है वो उसकी स्पीड अगर हम प्रोपेलर की स्पीड से कंपेयर करते हैं तो काफ़ी लो होती है। मीन्स अगर हम प्रोपेलर की बात करते हैं तो उस कंडीशन में क्या होता है, अप्रॉक्सीमेटली 8000 आरपीएम पे हमारे प्रोपेलर मूव करते हैं। बट जो हमारी Turbine है वो 50 टू 200 आरपीएम पे ही रोटेट होती है। अगर हम इसकी ब्लेड की बात करें तो इसकी जो ब्लेड है वो या तो स्ट्रेट होती है या कर्व्ड होती है, पिच्ड होती है या वर्टिकल होती है। अगर हम स्ट्रेट की बात करें तो जो पहला डायग्राम है इसमें जो हमारी ब्लेड्स हैं वो स्ट्रेट है। इस कंडीशन में जो भी हमारी ब्लेड्स हैं वो सीधी हैं, इनमें कोई एंगल नहीं है। उसके बाद में जो दूसरा है ये है हमारा वर्टिकल कर्व्ड ब्लेड, जो वो Turbine, इसके अंदर जो हमारी ब्लेड्स हैं वो वर्टिकल हैं, जिसके कारण कि हमें एक अच्छा टेंजेंशियल मोशन प्राप्त होता है। और लास्ट में है हमारी पिच्ड ब्लेड। इसमें क्या होता है कि जो हमारी ब्लेड है उसके ऊपर कुछ एंगल होता है, जिसके कारण कि हमारा सब्सटेंस एंगल्ड रूप में रोटेट करता है, एंगल मोशन उसके अंदर होता है। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसके Working के बारे में। The liquid to be mixed is placed into vessel. जिस लिक्विड को हमें मिक्स करना है उसके उसको हम एक कंटेनर के अंदर, एक वेसल के अंदर प्लेस्ड कर देते हैं। उसके बाद उसके हम उसके अंदर जो हमारी Turbine है उसको डिप्ड करते हैं, उसमें डालते हैं और उसको रोटेट करते हैं।
कुछ समय बाद जब हमारी प्रॉपर मिक्सिंग हो जाती है तो उस कंडीशन में हम अपने आ, हमारा जो Turbine है उसको वहाँ से रिमूव कर लेते हैं और हमारे वेसल को अलग कर लेते हैं, हमारा सब्सटेंस प्रॉपरली मिक्स्ड हो जाता है। अब हम इसके Uses के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो इसका यूज़ है, it is effective for high viscous solution. ये इक्विपमेंट जो है अगर हमारा सब्सटेंस बहुत ज़्यादा विस्कस है उस कंडीशन में हम इसको यूज़ करते हैं। इसमें अप्रॉक्सीमेटली जो है 7000 पास्कल पर सेकेंड जो हमारा सब्सटेंस है उसको हम यूज़ कर सकते हैं। विस्कोसिटी अगर हमारे सब्सटेंस की ज़्यादा है तो उस कंडीशन में हम इस इक्विपमेंट को, इस मिक्सचर को यूज़ करते हैं। It is use to mix the slurries with 60% solution. अगर हमारे पास जो स्लरी है उसमें अगर 60% सॉलिड्स हैं तो उस कंडीशन में भी हम इस इक्विपमेंट को यूज़ कर लेते हैं। अब हम इसके एडवांटेज के बारे में बात करते हैं। Gives greater shearing force than propeller. इसमें ज़्यादा शेयरिंग का फोर्स हमें प्राप्त होता है अगर हम कंपेयर करते हैं इसको प्रोपेलर से। It is also emulsification. इसको हम इमल्सिफिकेशन के लिए भी यूज़ करते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं पैडल्स के बारे में। तो ये सेम Principle पे काम करता है, शेयरिंग के फोर्स पे ये काम करता है। अब हम इसके Construction को देख लेते हैं। A paddle consist of a hub centrally with two long flat blades. ये जो हमारा इक्विपमेंट है इसमें इसमें एक हब होता है जिसमें कि दो फ्लैट ब्लेड्स अटैच होती हैं और ये जो हमारी ब्लेड्स हैं ये वर्टिकली इसके अंदर अटैच होती हैं। तो अगर हम डायग्राम में देखें तो ये इसका साइड व्यू है, ये इसका टॉप व्यू है और इस कंडीशन में आप देखें यहाँ पे ये हब है जिसमें दो ब्लेड्स, फ्लैट ब्लेड्स अटैच है और ये एक शाफ्ट के थ्रू कनेक्टेड रहता है। The paddles with two or four paddles are common. इसमें दो या अप्रॉक्सीमेटली चार पैडल्स कनेक्टेड होती हैं, वो जिनको हम अधिकतर फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में यूज़ करते हैं। इन जो है सम पैडल्स ब्लेड्स आर डिस्क के शेप की होती हैं या हेमी स्फेरिकल शेप की होती हैं। अब हम लोग इस इक्विपमेंट के Working के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो हमारी शाफ्ट है वो जो कि हब के साथ में ब्लेड के ऊपर अटैच है वो एक लो स्पीड पे रोटेट करती है, मीन्स हंड्रेड आरपीएम के आसपास ये रोटेट करती है। हाँ, जो भी हमारे आ, हमारा मटेरियल है उसको ये पुश करती है जो है जो है रेडियली और टेंजेंशियली मोशन के लिए। तो ये इसके अंदर हमें जो है रेडियल मोशन या टेंजेंशियल मोशन एक तरह से प्राप्त होता है। जब प्रॉपर मिक्सिंग हो जाती है उसके बाद हम क्या करते हैं कि जो भी हमारे पैडल्स हैं उसको रिमूव कर लेते हैं और हमारे लिक्विड को टैंक से अलग कर लेते हैं। अगर हम इसके यूज़ की बात करें तो ये यूज़ होता है use in the manufacturing of antacid, जो है सस्पेंशन को क्रिएट करने के लिए यूज़ होता है।
अगार पेक्टिक जो है परगेटिव को प्रिपेयर करने के लिए ये, ये यूज़ होता है, या जो है बिस्मथ केओलिन डायरियल मिक्सचर को प्रिपेयर करने के लिए ये यूज़ होता है। अब हम इस इक्विपमेंट के एडवांटेज के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे लो स्पीड होने के कारण वर्टेक्स फॉर्म नहीं होता है, जिसके कारण कि कोई भी एयर इसके अंदर इंट्रैप्ड नहीं होती है। अगर हम इसके डिसएडवांटेज की बात करें तो इसमें जो हमारा मिक्सिंग है, अगर हम किसी सस्पेंशन की मिक्सिंग कर रहे हैं तो वो काफ़ी पुअर होती है और उसको इम्प्रूव करने के लिए हम वहाँ पे बफल टैंक को यूज़ करते हैं। Okay friends and my dear student, ये दोनों इक्विपमेंट आपको समझ में आ गए होंगे। अगर कहीं पे भी कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट करके क्वेश्चन में पूछ सकते हैं। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.